अलो दोस्तो मैं हूँ अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict दोस्तो कुछ दिन पहले मैं आप लोगो को ब्रमोस मिसाल के उपर एक वीडियो बना के दिखाया था जिसमें मैं आप लोगो को ब्रमोस मिसाल का कितना वेरियन्ट है उसके बारे में बताया था और उसी वीडियो में आप लोगों को वादा किया था कि मैं Bromoz 2 के उपर भी बहुत जल्द वीडियो बनाऊंगा तो दोस्तो उसी वादा को पूरा करने के लिए आज ये वीडियो में Bromoz 2 के उपर बना रहा हूँ तो देरी ना करके चलिए शुरू करते आज का वीडियो और जानते है डिटेल में दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगो एक रिक्वेस्ट है कि जो लोग अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये वोग प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए और जो लोग सब्सक्राइब कर चुके उन लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तो ब्रोमोस 2 या ब्रोमोस मार्क 2 ब्रोमोस मिसाइल का एक सुपर सॉनिक वर्शन है दोस्तो इस मिसाइल को ब्रोमोस 2 या ब्रोमोस मार्क 2 बलायाता है जबकि बहुत लोग इस मिसाइ Bromhose Aerospace Private Limited का Bromhose 2 दूसरा प्रोजेक्ट है इससे पहले इंडिया और रेशिया मिलके Bromhose मिसाइल के उपर सफलताभूर का काम कर चुके है जो कि अब तक का दुनिया का सबसे ज़्यादा स्पीड वाला क्रूज मिसाइल है और Bromhose 2 वही पे दुनिया का पहला और फास्टेट्स हाइपर सोनिक क्रूज मिसाइल है दोस्तों आशा किया जा रहा है कि इस मिसाइल का रेंज 400-600 किलोमेटर के बीच में होगा और इसका स्पीड करीबन माक 7 होगा मतलब बेसिक Bromhose या Bromhose 1 का करीबन दुगना दोस्तों इंडिया या रश्या दुआरा इस पोजेक के बारे में ज़्यादा डिटेल डिकलेयर नहीं किया गया है पर हमारे जानकरी के हिसाब से इस मिसाइल में एक स्क्रायम चेट आफ्टर वर्निंग जेट इंजिन का इस्तेमाल होगा दोस्तों पहले के प्लान के मुताब एक Bromhose 2 का रेंज भी Bromhose 1 के जैसा 290 किलोमेटर रखा गया था क्योंकि उस समय इंडिया MTCR का मेंबर नहीं था 600 किलोमेटर और इस बज़ा से माना ये जा रहा है कि अभी का Bromhose 2 भी करीबन 600 किलोमेटर रेंज तक हो सकता है और ये मिसाइल का स्पीड Bromhose 1 से डबल होगा दोस्तो एक बर ये मिसाइल बन जाने के बाद ये दुनिया का सबसे स्पीड वाला हाइफोर सौनिक क्रूज मिसाइल बनेगा जबकि अभी तक ये खिताब Bromhose 1 के पास है और Bromhose 1 के बराबर का कोई मिसाइल अभी तक दुनिया में नहीं आया है तो दोस्तो आप समझ सकते हैं कि Bromhose 2 बन जाने के बाद ये कितना खतरनाक और कितना एडवांस होगा और ये मिसाइल इंडियन आर्मी ने भी और यार फोर्स को कितना यादा मजबूत करेगा फिलाल अभी के जानकरी के हिसाब से रशिया एक सिक्रेट फ्यूल के उपर काम कर रहा है जो कि Bromhose 2 में इस्तेमाल होने वाला स्क्रैम जैट इंजिन में इस्तेमाल होगा और ये फ्यूल Bromhose 2 मिसाइल को करीबन Mark 7 स्पीड तक जाने के में मदद करेगा दोस्तो 2011 में कुछ इसका प्रोटोटाइप बनाया जा चुका है और 2012 से इसका टेस्टिंग चल रहा है दोस्तो माना ये जाता है कि रशिया का बनाया हुआ 3M22 जर्कॉन मिसाइल ही Bromhose का बेसिक भर्शन है जिसके उपर इंडिया भी खुपिया तरीके से काम कर रहा है एक बार Bromhose 2 मिसाइल बन जाएगा तो इंडिया ने भी अपने आने वाले फ्यूचर हर एक डेस्ट्रॉयर में ये मिसाइल का इस्तेमाल करेगा साथी साथ ये भी सुनाई दे रहा है कि रशिया अपना फ्यूचर एडवांस डेस्ट्रॉयर मतलब प्रोजेक्ट 21956 में ये मिसाइल का इस्तेमाल करेगा दोस्तो ब्रोमोस 2 का नाम ब्रोमोस एरोस्पेस प्राइबेट लिमिटेड दवारा इंडिया का भूधपूर्वे प्रेसिडेंट सरगीय डॉप्टर एपीजे अब्दूलकलाम के नाम पे ब्रोमोस के रखा गया है तो चलिए दोस्तों अभी हम जानते है Bromos 2 का कुछ स्पेसिफिकेशन इस मिसाइल का जादातर स्पेसिफिकेशन अभी तक डिक्लेयर नहीं हुआ है फिर भी हमारे पास जितना जानकरी है उसके हिसाब से ये एक हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल है साती साथ इसका एर लॉंच एंटी शिफ लैंड अटेक एंड सर्फेस टू सर्फेस मिसाइल वर्शन भी है तो सो Bromos 2 मिसाइल को Bromos 1 जैसे Fighter एर क्रेप्ट से लॉंच किया जा सकता है जिसे एर लॉंच वर्शन Bromos 2 मिसाइल बोला जाएगा इसके इलावा इस मिसाइल को शिफ से भी लॉंच किया जा सकता है साती साथ सब्मरीन से लॉंच करने के लिए सब्मरीन लॉंच Bromos 2 भी बनेगा इसके इलावा लैंड वेस किसी भी मोबाइल ट्राक के सहरे भी इस मिसाइल को लॉंच किया जा सकता है दोस्तो इस missile को इंडिया और रशिया द्वारा ही इस्तेमाल किया जाएगा क्योंकि इसका technology बहुत ही sophisticated और critical है और रशिया और इंडिया नहीं चाहता है कि ये missile का technology किसी भी तीसरे country को मिले तो दोस्तो ये था मेरा आज का वीडियो आप लोग को मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे comment के जरीए बताईए और अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसको like कीजी अपने दोस्तों के साथ share कीजी और मेरे चनल को subscribe करना मत भूलेगा और सब्सक्रिशन बटन के साइड में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेज कीजी और मेरा वीडियो देखिए सबसे पहले जय हिंद